मत कर परवाह उनकी जो आज देते हैं ताना, मत कर परवाह उनकी जो आज देते हैं ताना, झुका देंगे ये सर जब आएगा तेरा जमाना। लहरें बन जाए तूफान कश्ती का काम है दोस्तों, कुछ लोग तो कहेंगे लोगों का काम है कहना। जी हाँ दोस्तों, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार Army Study पर। अगर आपका भी सपना है भारतीय सेना में जाने का तो दोस्तों ये सेशन आप सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। गत और आगामी indain army के एग्जाम में दोस्तों पूछे जाने वाली वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों GK GS थ्योरिकल क्वेश्चंस के बारे में दोस्तों हम डिस्कस करेंगे, इसलिए पेन और कॉपी साथ में लेकर बैठना है और दोस्तों आपको जोश और जुनून के साथ पढ़ना है। जिस तरह से दोस्तों आपने फिजिकल किया था बिल्कुल उसी तरह दोस्तों आपको indain army का एग्जाम निकालना है। खुद से वादा करो दोस्तों कि हमें indain army की वर्दी है वो इस नए वर्ष में अब की बार दोस्तों पहननी है, चाहे कुछ भी हो जाए। कि जीतूंगा मैं ये खुद से वादा करो, जीतूंगा मैं यह खुद से वादा करो, जितना सोचते हो कोशिश उससे ज्यादा करो, तकदीर भी रूठे पर हिम्मत ना टूटे, मजबूत इतना अपना इरादा करो। दोस्तों डेफिनेटली आपकी जॉब है दोस्तों indain army में वो डेफिनेटली लगेगी, मान के चलिए। बस इसी जोश और जुनून के साथ दोस्तों आपको पढ़ाई करना है भाई। ज्यादा वक्त ना लेते हुए दोस्तों आज के सेशन की हम फाइनली दोस्तों शुरुआत कर लेते हैं। बने रहिए इस लाइव सेशन के अंत तक। सभी ऑप्शनों के बारे में दोस्तों हम डिस्कस करेंगे जो कि आपके एग्जाम के लिए दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मान के चलिए दोस्तों यही क्वेश्चन आपके एग्जाम में दोस्तों पूछे जाएंगे। जब आप पेपर देने बैठोगे तो यही क्वेश्चन दोस्तों आपके एग्जाम में आएंगे, इसलिए पेन और कॉपी साथ में लेकर बैठना और ईमानदारी से दोस्तों आपको पूरा सेशन देखना है। आपको पूरा सेशन देखने के बाद दोस्तों बहुत सारे क्वेश्चन बहुत कुछ दोस्तों आने लग जाएगा, मान के चलिए। बाकी मैथ और रीजनिंग की क्लास भी दोस्तों बहुत ही जल्द आपको प्रोवाइड होने वाली है, टेंशन ना लीजिए भाई, ठीक है। बात करते हैं दोस्तों फर्स्ट क्वेश्चन की। फर्स्ट दोस्तों आपका जो भाग आता है वो आता है सामान्य ज्ञान General Knowledge का आता है। पंद्रह क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, बिल्कुल उसी लेवल से दोस्तों हमने यहाँ पर क्वेश्चन इंक्लूड किया है। डेफिनेटली अगर इन पंद्रह में से जो हमने जीके के पंद्रह क्वेश्चन लिए हैं, अगर इन पंद्रह में से दोस्तों आप बारह प्लस कर देते हो तो मान के चलिए आपकी तैयारी दोस्तों बहुत ही अच्छी है। पूरा सेशन देखने के बाद बताना कि आप इसमें दोस्तों कितने क्वेश्चन है वो कर पाते हो। बात करते हैं दोस्तों फर्स्ट क्वेश्चन की। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, जिसने लाइक नहीं किया लाइक कर देना भाई दिल से। आप indain army की तैयारी करते हो, लाइक में कंजूसी नहीं करना है भाई, ठीक है। पानीपत का तीसरा युद्ध किन के बीच हुआ था? बहुत ही अच्छा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। पानीपत का तीसरा युद्ध बिल्कुल जो ऑप्शन सी बता रहे अहमद शाह अब्दाली और मराठा, वो बिल्कुल सही बता रहे। कभी कभार दोस्तों आपके एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आता है कि पानीपत का तीसरा युद्ध कब हुआ, तो दोस्तों ध्यान रखना पानीपत का तीसरा युद्ध है ये दोस्तों सन सत्रह सौ इकसठ में हुआ था। अब आपके दिमाग में एक क्वेश्चन और आ रहा होगा कि सर तीसरा युद्ध हुआ है तो इसका मतलब है कि पहला और दूसरा युद्ध भी हुआ था। बिल्कुल दोस्तों पहला और दूसरा भी हुआ था। कब हुआ था सुनिए दोस्तों, पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में, ठीक है।
अब आपके एग्जाम में दोस्तों डायरेक्ट क्वेश्चन आता है कि पंद्रह सौ सॉरी पानीपत का प्रथम युद्ध किन के मध्य हुआ था, या फिर दोस्तों क्वेश्चन ऐसे आता है कि पानीपत का प्रथम युद्ध बाबर और किन के मध्य लड़ा गया था। तो दोस्तों ध्यान रखना, पानीपत का दोस्तों प्रथम युद्ध है ये 1526 में दोस्तों बाबर और इब्राहिम लोदी के मध्य दोस्तों लड़ा गया था। पानीपत का दोस्तों द्वितीय युद्ध है ये दोस्तों सन 1556 में हुआ था, ये दोस्तों अकबर और हेमू के मध्य दोस्तों लड़ा गया था। फिर दोस्तों आपके एग्जाम में वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है कि खानवा का युद्ध कब हुआ या खानवा का युद्ध किन के मध्य हुआ। तो दोस्तों ध्यान रखना, खानवा का युद्ध है दोस्तों ये सन 1527 में हुआ था, बाबर व राणा सांगा के मध्य दोस्तों ये युद्ध हुआ था। जिस दोस्त को नहीं पता है बिल्कुल आप ईमानदारी से दोस्तों नोट करते चलिए, मान के चलिए पूरा सेशन देखने के बाद दोस्तों आपको बहुत कुछ आने लग जाएगा। ठीक है, बिल्कुल आराम से दोस्तों हम अच्छी तरीके से दोस्तों आपको समझाएंगे, बिल्कुल धीरे धीरे। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? दोस्तों दिवस और राजधानी से आपके एग्जाम में दोस्तों डेफिनेटली दो या चार नंबर के क्वेश्चन हर बार दोस्तों indain army के एग्जाम में पूछा जाता है। दोस्तों हिंदी दिवस है ये जो ऑप्शन बी बता रहे हैं चौदह सितंबर, वो बिल्कुल सही बता रहे हैं। दोस्तों आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि झंडा दिवस कब मनाया जाता है। तो दोस्तों झंडा दिवस है ये दोस्तों सात दिसंबर को मनाया जाता है। आपके एग्जाम में दोस्तों क्वेश्चन ऐसे भी आता है कि शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है। तो दोस्तों शिक्षक दिवस है ये दोस्तों पांच सितंबर को मनाया जाता है। फिर दोस्तों आपके एग्जाम में वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, नोट कर लीजिए, डेफिनेटली पूछा जाएगा, विश्व मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों विश्व मानवाधिकार दिवस है ये दोस्तों दस दिसंबर को मनाया जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट सभी Trade के लिए दोस्तों ये क्वेश्चन है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों बहुत ही अच्छा है और मान के चलिए इन चारों ऑप्शनों में से दोस्तों आपके एग्जाम में डेफिनेटली दोस्तों क्वेश्चन है वो पूछा जाएगा। दोस्तों बांग्लादेश अपना स्वतंत्रता दिवस कब मनाता है? बहुत ही अच्छा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। बांग्लादेश इसमें जो ऑप्शन सी बता रहे हैं 26 मार्च, वो बिल्कुल सही बता रहे हैं। दोस्तों 26 मार्च को बांग्लादेश अपना स्वतंत्रता दिवस मनाता है। दोस्तों आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि पाकिस्तान अपना स्वतंत्रता दिवस कब मनाता है। तो दोस्तों नोट कर लीजिए, पाकिस्तान अपना स्वतंत्रता दिवस है दोस्तों ये चौदह अगस्त को मनाते हैं। दोस्तों भारत है अपना स्वतंत्रता दिवस 15 अगस्त को मनाते हैं। और दोस्तों इटली है वो अपना गणतंत्र दिवस है वो दोस्तों 2 जून को मनाते हैं। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, अर्थशास्त्र किसने लिखा था? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। अर्थशास्त्र है ये दोस्तों कौटिल्य या चाणक्य ने लिखा था, ऑप्शन ए इसका राइट होगा। दोस्तों महाभाष्य पुस्तक है ये दोस्तों पतंजलि ने लिखी थी। और दोस्तों इंडिका पुस्तक किसने लिखी? आपके एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आता है कि इंडिका पुस्तक किसने लिखी, या फिर दोस्तों मेगस्थनीज की पुस्तक इनमें से है। तो दोस्तों ध्यान रखना, मेगस्थनीज ने दोस्तों इंडिका पुस्तक लिखी थी। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, आपके एग्जाम में क्वेश्चन ऐसे भी आता है कि राजतरंगिणी की रचना किसने की? तो दोस्तों राजतरंगिणी की रचना है वो दोस्तों कल्हण ने की थी। राजतरंगिणी में दोस्तों कश्मीर का इतिहास का उल्लेख है। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, आंध्र प्रदेश के शास्त्रीय नृत्य का नाम क्या है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बिल्कुल जो ऑप्शन बी बता रहे हैं कुचिपुड़ी, वो बिल्कुल सही बता रहे हैं। दोस्तों एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि कथकली किस राज्य का लोक नृत्य है? तो दोस्तों कथकली है वो केरल का है। यक्षगान है दोस्तों ये कर्नाटक का नृत्य है। और दोस्तों राउफ है ये दोस्तों जे एंड के जम्मू कश्मीर का है। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, रोवर्स कप किस खेल से संबंधित है? दोस्तों कप, ट्रॉफियां, ये आपके एग्जाम के लिए दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अभी जो एग्जाम हो रहे हैं उनमें दोस्तों पूछे जा रहे हैं, ध्यान रखना। रोवर्स कप है दोस्तों ये दोस्तों बिल्कुल जो ऑप्शन सी बता रहे हैं वो बिल्कुल राइट बता रहे हैं। रोवर्स कप का संबंध है दोस्तों फुटबॉल से। आपके एग्जाम में दोस्तों वेरी वेरी इंपॉर्टेंट और कंफ्यूज वाला क्वेश्चन बनता है, नोट कर लीजिए। ग्रैंड मास्टर का संबंध किस खेल से है? फर्स्ट ऑप्शन क्रिकेट मिलता है और बहुत से लड़के क्रिकेट करके आते हैं, ध्यान रखना मेरे दोस्तों। ग्रैंड मास्टर का संबंध है वो शतरंज से है, शतरंज से है, ध्यान रखना, ठीक है दोस्तों। आगा खां या रंगा स्वामी कप का संबंध है ये दोस्तों हॉकी से है। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, निम्न में से किसके कार्यकाल में भारत की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली बदली गई? ये आपको बताना है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। बिल्कुल जो ऑप्शन ए बता रहे हैं लॉर्ड हार्डिंग, वो बिल्कुल सही बता रहे। बंगाल का विभाजन है दोस्तों लॉर्ड कर्जन के कार्यकाल में हुआ था। फिर दोस्तों आपके एग्जाम में वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि सती प्रथा पर या सती प्रथा का अंत किस ब्रिटिश गवर्नर जनरल के काल में हुआ था? तो दोस्तों ध्यान रखना, सती प्रथा का अंत है दोस्तों सन अठारह में दोस्तों लॉर्ड विलियम बेंटिंक के कार्यकाल में हुआ था। ये आप ध्यान रखना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, निम्न में से कौन शहनाई बजाने में विश्व प्रसिद्ध थे? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, बिल्कुल जो ऑप्शन डी बता रहे हैं बिस्मिल्लाह खान, वो बिल्कुल सही बता रहे हैं। दोस्तों आपके एग्जाम में क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है कि सितार वादक से संबंधित कौन है? तो दोस्तों पंडित रविशंकर है दोस्तों, इनका संबंध है सितार वादक से, जिसको नहीं पता नोट कर लेना। दोस्तों जाकिर हुसैन का संबंध है दोस्तों तबला वादक से। और दोस्तों ध्यान रखना पंडित शिव कुमार का संबंध है दोस्तों संतूर वादक से। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, शिक्षा के अधिकार को किस संशोधन के तहत संविधान में शामिल किया गया? आपको बताना है शिक्षा का जो अधिकार है दोस्तों ये संविधान के किस संशोधन के तहत दोस्तों संविधान में शामिल किया गया।
बिल्कुल जो ऑप्शन ए बता रही है छियासीवा संविधान संशोधन 2002 में दोस्तों ये हुआ था, बिल्कुल वो ऑप्शन ए राइट बता रहे हैं। दोस्तों आपके एग्जाम में क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बनता है कि मतदान की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष किस संविधान संशोधन के तहत कर दी गई? तो मेरे भाई ध्यान रखना, मतदान की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष दोस्तों संविधान के संशोधन इकसठवां हुआ था दोस्तों। इकसठवें संविधान संशोधन के तहत दोस्तों मतदान की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष दोस्तों कर दी गई। ये दोस्तों मैं बार-बार इसलिए बोल रहा हूं ताकि दोस्तों ये आपको याद रहे, सुनी हुई दोस्तों चीज़ है वो दोस्तों ज़्यादा याद रहती है, ध्यान रखना। दोस्तों आपके एग्जाम में क्वेश्चन ऐसे भी बन सकता है कि संविधान में धर्मनिरपेक्ष समाजवादी ये शब्द है दोस्तों, ये किस संविधान संशोधन के द्वारा दोस्तों संविधान में जोड़े गए? तो मेरे दोस्तों ध्यान रखना, धर्मनिरपेक्ष और समाजवादी है दोस्तों ये दोस्तों संविधान के संशोधन बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा दोस्तों संविधान में धर्मनिरपेक्ष समाजवादी ये शब्द है दोस्तों जोड़े गए थे। दोस्तों आपके एग्जाम में क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बनता है कि प्रथम संविधान संशोधन कब हुआ? तो दोस्तों ध्यान रखना, प्रथम संविधान संशोधन है ये दोस्तों सन उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। हजारों जिलों का देश के नाम से किस देश को जाना जाता है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। बिल्कुल जो ऑप्शन सी बता रहे हैं फिनलैंड, वो बिल्कुल सही बता रहे हैं, बिल्कुल बहुत अच्छा। जो बंदे साथ में नहीं जुड़ते हैं भाई ईमानदारी से आप लाइक कर दिया करो। आप indain army की तैयारी करते हो, हम आपको indain army की रिटन एग्जाम की तैयारी करवाते हैं। बिल्कुल इसी जोश और जुनून के साथ आपको आगे बढ़ना है, अपने माता-पिता और अपने इस देश का दोस्तों नाम रोशन आप ही को करना है। हजारों जिलों का देश है दोस्तों ये फिनलैंड को कहा जाता है, बिल्कुल सही बताया। फिर दोस्तों आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनता है कि उगते हुए सूर्य का देश किसे कहा जाता है? तो दोस्तों उगते हुए सूर्य का देश है ये दोस्तों जापान को कहा जाता है। मध्य रात्रि का दोस्तों सूर्य देश है ये दोस्तों नॉर्वे को कहा जाता है। और सफेद हाथियों का देश है ये दोस्तों थाईलैंड को कहा जाता है। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, बहुत ही अच्छा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप अपना कंपटीशन देखिए, इस क्वेश्चन का कितने हैं वो राइट आंसर देते हैं और कितने हैं वो रॉन्ग देते हैं। चंडीगढ़ शहर का डिजाइनर तैयार दोस्तों किसने किया था, ये आपको बताना है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है बिल्कुल। इसमें जो ऑप्शन ओनली जो बी बता रहे हैं लिली कार्वेजर जो कि फ्रांस से बिलोंग करते हैं, वो बिल्कुल सही बता रहे हैं भाई। अपना कंपटीशन देख लीजिए, जो ऑप्शन बी बता रहे हैं वो राइट है, बाकी सभी के गलत है। दोस्तों ध्यान रखना, बाकी ये दो ऑप्शन भी आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिए। भाखड़ा बांध का डिजाइनर किसने तैयार किया, ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकता है। तो दोस्तों भाखड़ा बांध का डिजाइनर है ये दोस्तों सोलकम ने तैयार किया था। दोस्तों राष्ट्रपति भवन का डिजाइनर है वो दोस्तों एडविन लुटियन है। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, हुगली नदी किस राज्य में बहती है? आप सभी को पता है हुगली नदी है दोस्तों ये पश्चिम बंगाल में बहती है। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों बहुत ही अच्छा कंफ्यूज वाला क्वेश्चन है, शायद ही दोस्तों आपने सुना होगा। देखते हैं कितने लोग इसका राइट आंसर देते हैं। डाकू रत्नाकर ने कौन सा भारतीय महाकाव्य रचा था? बहुत ही अच्छा। और दोस्तों ऐसे एडिटेड ही क्वेश्चन दोस्तों आपके indain army के एग्जाम में पूछे जाते हैं, ध्यान रखना क्वेश्चन हार्ड नहीं पूछे जाते, उनकी लैंग्वेज है दोस्तों इस क्वेश्चन की तरह इतनी हार्ड कर दी जाती है, फिर दोस्तों मामला गड़बड़ हो जाता है। तो ध्यान रखना डाकू रत्नाकर ने दोस्तों रामायण लिखी थी, ठीक है। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि सर रामायण तो महर्षि वाल्मीकि ने लिखी थी। मेरे दोस्त ध्यान रखना महर्षि वाल्मीकि का वास्तविक नाम रत्नाकर था और दोस्तों रत्नाकर पहले डाकू था, ठीक है दोस्तों। राम नाम के जाप ने दोस्तों राम नाम के जाप ने डाकू रत्नाकर को बना दिया महर्षि वाल्मीकि। ध्यान रखना दोस्तों, कहा जाता है कि जब नारद जी, नारद जी को तो आप सभी जानते होंगे कि नारद जी दोस्तों डाकू रत्नाकर के चंगुल में फंस गए थे, तो दोस्तों उनका एक सवाल डाकू रत्नाकर को दोस्तों वाल्मीकि बना दिया था। और महर्षि वाल्मीकि का दोस्तों वास्तविक नाम है ये रत्नाकर है। इनका दोस्तों जो पालन पोषण है वो भील समुदाय में हुआ था, आप सभी को पता भी होगा। जिसको नहीं पता है, जितने फैक्ट बोले उनको नोट कर लेना। महाभारत की दोस्तों रचना वेदव्यास जी ने की थी। फिर दोस्तों आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनता है कि वेदों की रचना किसने की, तो दोस्तों वेदों की रचना महर्षि कृष्ण व्यास देपाई ने की थी। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, सिखों के दसवें गुरु कौन थे? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। सिखों के दसवें गुरु, बिल्कुल जो ऑप्शन ए बता रहे हैं गुरु गोविंद सिंह, वो बिल्कुल सही बता रहे हैं। दोस्तों एग्जाम में क्वेश्चन डायरेक्ट आता है कि सिखों के पांचवें गुरु कौन थे, तो पांचवें गुरु दोस्तों अर्जुन देव थे, नौवें गुरु तेग बहादुर थे और दोस्तों ये प्रथम गुरु थे सिखों के पहले गुरु, प्रथम गुरु गुरु नानक देव थे। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, नागालैंड की राजधानी क्या है? दोस्तों राजधानी मुद्रा दिवस। इनसे संबंधित दोस्तों आपके एग्जाम में डेफिनेटली हर बार indain army के एग्जाम में दोस्तों क्वेश्चन पूछा जाता है। नागालैंड की राजधानी क्या है? बिल्कुल जो ऑप्शन बी बता रहे हैं कोहिमा, वो बिल्कुल सही बता रहे हैं। सिक्किम भी दोस्तों आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। डायरेक्ट क्वेश्चन आता है कि सिक्किम प्रांत की राजधानी है, तो दोस्तों सिक्किम प्रांत की राजधानी है गंगटोक। राजस्थान की राजधानी है दोस्तों जयपुर और दोस्तों असम की राजधानी है दिसपुर। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट पार्ट की। नेक्स्ट पार्ट दोस्तों आपके एग्जाम में पूछा जाता है, बाग बैच जीएस का पूछा जाता है। हालांकि जीएस के हमने कुछ ही क्वेश्चंस लिए हैं, ठीक है। आज हम हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में नहीं ले पाए, माफी चाहता हूं, क्योंकि आपका मैथ और रीजनिंग की क्लास भी दोस्तों अब स्टार्ट होने वाली है। वैसे आप सभी को पता होगा कि मैं बजरंग बली का भक्त हूं, तो मैं सोच रहा हूं कि मैथ और रीजनिंग की क्लास है ये आपको मंगलवार से प्रोवाइड कराना स्टार्ट कर दे भाई, ठीक है। मंगलवार बालाजी का वार है, अच्छा वार है, कोई भी शुभ कार्य करते हैं तो हम बालाजी के वार से प्रारंभ करते हैं भाई, ठीक है, ताकि आपकी सफलता में कोई दिक्कत ना हो। सर से बात कर लिए, सर ने कहा है कि 35 दिन के अंदर indain army का, indain army का जी सॉरी मैथ और रीजनिंग कंप्लीट करवा देंगे वो, ठीक है, 35 दिन में।
दोस्तों जीएस का फर्स्ट क्वेश्चन है, भूकंप मापने का यंत्र 2018 टेक्निकल के एग्जाम में दोस्तों ये क्वेश्चन पूछा गया था। बिल्कुल आपने राइट आंसर दिया है, जो ऑप्शन डी बता रहे हैं सिस्मोग्राफ, वो बिल्कुल सही बता रहे हैं। दोस्तों भूकंप मापने का यंत्र सिस्मोग्राफ है। भूकंप की तीव्रता है ये रिक्टर स्केल से मापी जाती है। वायुमंडलीय दाब है दोस्तों ये बैरोमीटर से मापा जाता है। दूध की शुद्धता है दोस्तों ये इलेक्ट्रोमीटर से मापी जाती है। और दोस्तों अपेक्षित आर्द्रता है दोस्तों ये दोस्तों हाइड्रोमीटर से मापी जाती है। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, दूर की वस्तु देखने में असमर्थ व्यक्ति किस लेंस का प्रयोग करता है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। दूर की वस्तु देखने में असमर्थ यानी वो दूर की नहीं देख सकता, निकट के देख सकता है, तो उसे निकट दृष्टि दोष है। और निकट दृष्टि दोष के लिए किस लेंस का प्रयोग किया जाता है? अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है। दूरदृष्टि दोष के लिए उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, आपके एग्जाम में साइंस है ना दोस्तों, ये मात्रक आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, ध्यान रखना। दाब का मात्रक क्या है दोस्तों? दाब का मात्रक है पास्कल। बहुत ही अच्छा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ध्यान रखना। फिर दोस्तों आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि बल का एसआई मात्रक है, तो दोस्तों बल का एसआई मात्रक न्यूटन है। ध्वनि स्तर का माप है, ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं, तो दोस्तों ध्वनि स्तर का माप है डेसिबल। दोस्तों आवृत्ति का मात्रक होता है हर्ट्ज। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, सूर्य के अंदर कौन सी प्रक्रिया होती है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। सूर्य के अंदर बिल्कुल जो ऑप्शन बी बता रहे हैं नाभिकीय संलयन, वो बिल्कुल सही बता रहे हैं दोस्तों। हाइड्रोजन बम के अंदर भी दोस्तों नाभिकीय संलयन प्रक्रिया होती है, लेकिन दोस्तों ध्यान रखना परमाणु भट्टियों के अंदर दोस्तों नाभिकीय विखंडन प्रक्रिया होती है। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, बहुत ही अच्छा और कंफ्यूज करने वाला है और हर बार दोस्तों ये जीडी और ट्रेडमैन के पेपर में आता है और इसमें दोस्तों बहुत से लड़के ऑप्शन ए करके आते हैं। पोटेशियम का रासायनिक सिंबल क्या है, संकेत क्या है? तो दोस्तों पोटेशियम, पोटेशियम का बिल्कुल जो ऑप्शन बी बता रहे कि वो बिल्कुल सही बता रहे। सोडियम का होता है दोस्तों Na, टंगस्टन का होता है दोस्तों डब्ल्यू। जिस दोस्त को नहीं पता है नोट कर लीजिए। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, सल्फ्यूरिक अम्ल का सूत्र है। सल्फ्यूरिक अम्ल का आपको सूत्र बताना है। बिल्कुल जो ऑप्शन सी बता रहे हैं H two S O four, वो बिल्कुल सही बता रहे हैं। दोस्तों ध्यान रखना, एग्जाम में क्वेश्चन ऐसे भी आता है कि पेट की अम्लीयता दूर करने के लिए किस अम्ल का प्रयोग किया जाता है या उपयोग किया जाता है। तो दोस्तों ध्यान रखना, पेट की अम्लीयता को दोस्तों दूर करने के लिए एच सी एल हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का प्रयोग किया जाता है। फिर दोस्तों आपके एग्जाम में क्वेश्चन ऐसे भी बनता है कि सिल्वर नाइट्रेट का रासायनिक सूत्र क्या है। तो दोस्तों सिल्वर नाइट्रेट का रासायनिक सूत्र है ए जी एन ओ थ्री। फिर दोस्तों आपके एग्जाम में क्वेश्चन ऐसे भी बनता है कि बुझा हुआ चूना का रासायनिक सूत्र क्या होता है। तो दोस्तों बुझा हुआ चूना का रासायनिक सूत्र होता है सी ए ओ एच का होल स्क्वायर टू। जिसको नहीं पता है नोट कर लेना। अब दोस्तों हम फाइनली बात करते हैं थ्योरिकल पार्ट की। सम्राट अशोक दोस्तों आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इतने दिन दोस्तों हमने बहुत कुछ मटेरियल है थ्योरिकल रूप में पढ़ लिया है, जिस दोस्त ने नहीं देखा है पीछे वाली क्लास से देखना, आपको एग्जाम के लिए बहुत ही बेनिफिट मिलेगा। आज दोस्तों हम सम्राट अशोक के बारे में पढ़ते हैं जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और दोस्तों आपके indain army के एग्जाम में दोस्तों ये क्वेश्चन सबसे ज्यादा बार पूछा जाता है भाई, ध्यान रखना। चंद्रगुप्त मौर्य का पोता कौन था? ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आता है भाई, नोट कर लेना। चंद्रगुप्त मौर्य का पोता दोस्तों अशोक था, ठीक है। अब आप सोच रहे होंगे कि सर ये पोता कैसे था, तो देखिए चंद्रगुप्त दोस्तों मौर्य था, उसका उत्तराधिकारी कौन था, मतलब बेटा कौन था? बिंदुसार था। बिंदुसार का बेटा कौन था? अशोक था। तो भाई चंद्रगुप्त मौर्य के अशोक क्या लगा, क्या लगा? ये दादा लगा और ये पोता लगा। तो चंद्रगुप्त मौर्य का पोता कौन हो गया? अशोक ही तो हुआ। आपके रीजनिंग का तैयार क्वेश्चन भी यहाँ पर तैयार हो गया भाई, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में मेंटेबिलिटी रीजनिंग से पूछे जाते हैं भाई, ध्यान रखना। सम्राट अशोक ने दोस्तों कलिंग युद्ध के बाद बौद्ध धर्म अपनाया था। इसका गुरु का नाम था उपगुप्त। और दोस्तों सम्राट अशोक गद्दी पर बैठने के आठ वर्ष बाद दोस्तों इन्हें शासन के आठ वर्ष बाद दोस्तों कलिंग का युद्ध लड़ा था दो सौ इकसठ बीसी, जो कि दोस्तों आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। दो सौ इकसठ बीसी में दोस्तों कलिंग का युद्ध लड़ा था जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस युद्ध में दोस्तों मगध ये मगध मगध का राजा अशोक था दोस्तों। ये विजय होने के बाद दोस्तों अशोक ने कलिंग का दौरा किया था और इसका हृदय परिवर्तित हो गया था। इसके बाद दोस्तों इन्होंने बौद्ध धर्म है दोस्तों ये अपना लिया था। जैन धर्म का संरक्षक हमने पढ़ा था, जैन धर्म का संरक्षक कौन था? चंद्रगुप्त मौर्य था। और बौद्ध धर्म किसने अपनाया? तो ये सम्राट अशोक ने अपनाया, ठीक है। इसका दोस्तों मौर्य वंश का जो अंतिम शासक था वो था दोस्तों बृहदत्त। अब इनकी दोस्तों मौर्य कलाएं थी, ठीक है, मौर्य कलाएं थी। आपके एग्जाम में दोस्तों ये गुहा निर्माण की कलाएं उतने इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन ये स्तूप निर्माण की दोस्तों कलाएं हैं, ये आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखिए दोस्तों अशोक ने चौरासी हजार बौद्ध स्तूप बनवाए थे, लेकिन उनमें से दोस्तों आपके एग्जाम के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है सांची का स्तूप। सांची का स्तूप दोस्तों मध्य प्रदेश में है, सबसे बड़ा बौद्ध स्तूप है, ये आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सारनाथ का स्तूप है ये यूपी में है, तक्षशिला का स्तूप पाकिस्तान में है और भरहुत का स्तूप है ये मध्य प्रदेश में है। स्तूप निर्माण देखिए दोस्तों इनका स्तंभ निर्माण है, ये दोस्तों सारनाथ का अशोक स्तंभ है। ये दोस्तों 26 जनवरी 1950 को दोस्तों राष्ट्रीय प्रतीक चिन्ह के रूप में इसे दोस्तों अपनाया था और चार सिंह पीठ से ये जुड़े हुए। फिर दोस्तों इनका जो समाज था ये दोस्तों मेगस्थनीज ने मौर्य समाज को सात वर्गों में बांटा था। इनके दोस्तों सिक्के थे वो थे आहत सिक्के और पंचमारक सिक्के। आहत सिक्के दोस्तों सबसे प्राचीन सिक्के थे। एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए कि सबसे प्राचीन सिक्के कौन थे, तो वो दोस्तों आहत सिक्के थे। इनके सिक्कों का दोस्तों नाम था पण और मास्क। पण था वो चांदी का सिक्का था, मास्क था दोस्तों वो तांबे का सिक्का था। इनके दोस्तों जो अभिलेख थे, इनके दोस्तों जो अभिलेख थे ये भारत में सबसे पहले अभिलेख लिखवाए दोस्तों सम्राट अशोक ने। अगर एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए कि भारत में सबसे पहले अभिलेख किसने लिखवाए, तो दोस्तों सम्राट अशोक ने लिखवाए। अशोक की दोस्तों राजभाषा थी वो प्राकृत थी और इसकी लिपि थी दोस्तों वो ब्राह्मी और खरोष्ठी थी। दोस्तों अशोक का ये इंपॉर्टेंट है भाई, ध्यान रखना। अशोक का दोस्तों सातवां अभिलेख है, ये सबसे लंबा था। और दोस्तों अशोक के अभिलेख सबसे पहले पढ़ा था दोस्तों जेम्स प्रिंसेप। indain army के एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है भाई। अशोक के अभिलेखों को सबसे पहले किसने पढ़ा था, तो दोस्तों वो पढ़ा था जेम्स प्रिंसेप ने भाई, ठीक है। ध्यान रखना, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आज दोस्तों हम आपको इतने ही करवाएंगे। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आज की क्लास आप सभी को पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो आप लाइक जरूर कीजिए। कल दोस्तों सैटरडे है, सैटरडे को हमारी कोई क्लास नहीं होती, आप सभी को पता है। संडे को दोस्तों अगर टाइम मिल गया तो आपका मॉडल टेस्ट पेपर लेंगे पूरा 50 क्वेश्चनों का, और मंगलवार से दोस्तों आपके Maths & Reasoning की क्लास भी स्टार्ट करवाएंगे भाई, ठीक है। टेंशन ना लीजिए, इसी जोर से जुनून के साथ आप आगे बढ़िए। आपका जो सपना है भारतीय सेना में जाने का, ये दोस्तों बहुत ही जल्द पूरा होने वाला है, ठीक है। हमेशा खुश रहा करो, मस्त रहा करो, आराम से दोस्तों आपका सिलेक्शन हो जाएगा। मेन काम आपने कर दिया है, अब ये काम है दोस्तों ये उतना हार्ड नहीं है जितना आप सोचते हो। बाकी टेंशन ना लीजिए, एग्जाम के 10 दिन पहले ऐसा क्वेश्चन आपको प्रोवाइड करा देंगे, टाइप करके वो पढ़ के चले जाना, उनसे बाहर मैटर नहीं जाना चाहिए हमारे अनुभव के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो जय हिंद, वन्दे मातरम्। मिलते हैं आप सभी को वापस model test paper Sunday night 9 PM या फिर आपको मंडे नाइट 9 PM, ठीक है। आप ही की व्यवस्था में दोस्तों हम लगे हुए हैं भाई, ठीक है। जय हिंद, वन्दे मातरम, खुश रहिए, मस्त रहिए।